नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस 24 आपके साथ मैं हूँ रवी ठाको शुरुवात इस वक्त की पड़ी ख़बर से संसद भवन के बार निलंबित संसदों का प्रदेशन आज देखने को मिला 141 संसदों के निलंबन पर विपक्ष ने विरोज इता है विपक्ष ने निलंबित संसदों की पहली की मांग की है तो संसदों के निलंबन को लेकर विपक्ष सरकार पे लगातार हमला वरे आज एक बार फिर तमाम विपक्षी पार्टियों के नेता संसद के बाहर निलंबन के मुद्धे पर सरकार को खेरते वे नजर आए और सरकार के तमाम कह सकते हैं कि कई नेताव ने सरकार की तरफ से भी इस मुद्दे पर पलटवार किया है आज जुबानी जंग इस पूरे मुद्दे पर लगातार दिनबर देखने को मिल रही है तस्वीर हैं आपको दिखा रहे हैं किस तरह से संसद भवन के बाहर निलंबित संसद आज एक बार फिर गांदी जी की प्रतिमा के सामने विरोध प्रदशन करते हुए नजर आए अब तक संसद के शीत कालिंग सत्र में 141 संसदों को निलंबित कर दिया गया है आलांकि उंबिरला के तरफ से पहले भी ये का गया था कि इस निलंबन का मकसद या इस निलंबन का मतलब ये ना निकाला जाए कि संसद की चूक मामले से जुड़ा हुआ है इसका मकसद है कि संसदों ने जो वैवार किया है वो सही वैवार नहीं किया है इसके चलते इनको लंबित किया गया है अब आपको बता दें कि इसको लेकर सियासत शुरू हो गई है गर्मा गई है दूसरी तरफ एक और बड़ी कबर मलीकार जिन खरगे ने कहा कि जो हुआ वो सदन के बाहर हुआ ऐसे तो मेरी जाती पर हमेशा हमला होता है इस वक्त की ये बड़ी ख़बर क्योंकि मलीकार जिन खरगे कह रहे हैं कि मुझे भी बोलने नहीं दिया जाता है क्योंकि मैं दलित नेता हूँ तो राजे सभा के उपसभापती को मेरी बात मेरी पीडा नहीं सुना चाते हैं आप कहते हो 138 साल पराणी पार्टी हो क्या हुआ है आपको सब पता है आपकी चुपी मेरे कानों में गूज रही है खडगेजी की चुपी मेरे कानों में गूज रही है कांगरेस के देख से हैं सब को पता है क्या कुछ हो रहा है आपको अंदाजा होना चीए कि एदी एगर कोई वेक्ती वीडियो ग्राफिकर आनद लेता है एम्प्लिफाई करता है यह संस्कार है क्या अपने यह संस्कार है क्या यहां तक इस तरह आ गया क्या सर मैं बत यह है दीग विजय सिंग जी मेरी बात सुन ली जिए जगदीब धनकड की कितनी बेज़ती करो मुझे कोई चिंता नहीं है भारत के उपराश्ट पति की किसान समाज की मेरे वर्क की मैं पूरी आउती देदूँ आ हवन में मैं खुद की परवाद नहीं करता मेरी बेज़ती कोई करता है मैं सेन करता हूं खून की घूट पिता हूँ पर मैं ये बरदास कभी नहीं करूँगा कि मेरे पद की गरिमा में सुरक्षित नहीं रख पाया इस सदन की गरिमा को सुरक्षित रखना मेरा काम है इस पॉस्ट करना चाहता हूं सर कि इन लोगों ने प्रजान मंत्री पद को आपको अपमानित करते हैं प्राश्ट्रपति को अपमानित करते हैं कल जो आपको अपमानित किया है आपके पद को अपमानित किया है समिधान को अपमानित किया है उसके लिए हम इस सदन्य कारवाई जो प्रश्णकाल आप चला रहा है इसमें आपके सम्मान में और इनके प्रटस्ट में हम खड़े होकर एक प्रश्णोत्तर में हैं और हम प्रश्णोतर में हम भाग लेते हैं सर और इसके साथी साथ इसका प्रश्डेंट भी मानने राष्टरपती भी इस घतना का खंडन किया है हर आदमें अगर अपनी जाती के लिए किसी विशय पर अगर बोलते हैं तो मेरे जाती को एफेक्ट हुआ मेरे जाती को तो हमेशे एफेक्ट होता है मुझे तो बोलने नहीं दिया जाता है मैं जो सवाल उठाता हूं उसको उत्तर नहीं मिलता और आज देखिए हम जो कोई बोलने के लिए ठेले कि चिदरमान साथे हमारे सिवा थे और करीम साथे वाइकोल साथे सभी थे सभी थे हैं वो बात करने के लिए तो उठे तो जितने मेंबर्स उनके हैं राजस्तवा के वो पूरे उठके खड़े हो गए स्लोगन शाउटें यह कहीं है रूलिंग पार्टी खुड दस लोकों के लिए अगर दोसों लोग खड़े होते हैं तो यह एक मजाग है डेमोकरसी का और डेमोकरसी को खतम करने के लिए ऐसे जो प्रिसिदेंट्स को क्रेट कर रहे हैं और दूसरी भाग जो मिमी क्राई यहां पर हो गई है आउटसाइड यह सब ने देखा होगा यह आपको भी मालू जो घटना सदन के बाहर होगी हाउटस आउटसाइड दी हाउस तो उसके बारे में सदन में एक रेजुलूशन पास करना कड़ेम करना यह कहां का है और वो भी ठहरे ठहरे पार्लमेंटरी अफ़ेर्स मिनिस्टर ठहरते हैं और सव देड़ सव राजसाबा के मेंबर उनके पीछे ठहरते हैं वहाँ स्टेटमेंट करते हैं और हाउस के अंदर हमारे चेर्मेन साफ उनको भी पर्मिशन देते हैं और हम सचाई बोलने के लिए हमको पर्मिशन नहीं मिल रहा है अपमानित नहीं करना चाहते हैं करने का हमारा इरादा भी नहीं वो हमारे करेक्टर में में देंगे